नमस्कार, आइए जानते हैं रोजगार पंजीयन जॉब्स एंड प्लेसमेंट के बारे में। एक प्रकाशित खबर के अनुसार रोजगार दफ्तर को लेकर युवाओं की सोच बदलने लगी है। अब तक इस दफ्तर में महीनों नौकरी का इंतजार करने वाले युवाओं को पहली बार हर हफ्ते नौकरी मिल रही है। ऑनलाइन आवेदन करते ही 48 घंटों के भीतर युवाओं को नौकरी के ऑफर मिल रहे हैं। राज्य ही नहीं, देश के नामी कंपनियों की ओर से प्लेसमेंट कैंप लगाया जा रहा है। इसमें हर पद पर योग्य युवाओं की पोस्टिंग की जा रही है। यही वजह है कि रायपुर में रोजगार दफ्तर में पंजीयन कराने वाले लोगों की संख्या भी हर महीने बढ़ रही है। अफसरों की माने तो पचहत्तर हजार से ज़्यादा युवाओं ने रोजगार दफ्तर में पंजीयन करवा लिया है। पंजीयन की संख्या बढ़ने की एक बड़ी वजह यह भी है कि दफ्तर की ओर से युवाओं को अब ऑनलाइन सुविधा भी दी जा रही है। युवाओं को केवल दस्तावेज सत्यापन यानी कि डॉक्यूमेंट्स के वेरिफिकेशन के लिए ही दफ्तर आने की ज़रूरत होती है। बाकी सभी प्रक्रिया घर से ही ऑनलाइन की जा सकती है। रोजगार दफ्तर में पंजीयन कराने वाले युवाओं की नौकरी की तलाश भी आसान कर दी गई है। केंद्र सरकार की वेबसाइट www.ncs.gov.in पर लोगों को नामी कंपनियों में खाली पदों की जानकारी मिल रही है। इस साइट में युवा अपना बायोडाटा भी सबमिट कर सकते हैं। इसके अलावा ऑनलाइन ही नौकरी के लिए आवेदन कर सकते हैं। जिला रोजगार दफ्तर के अफसरों ने बताया कि पंजीयन के लिए युवा ऑनलाइन वेबसाइट www.cg.nic.in/exchange वेबसाइट पर आवेदन कर सकते हैं। इसमें सभी तरह की फॉर्मेलिटी पूरी करने के बाद बताए गए तय समय में केवल दस्तावेजों का सत्यापन, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाना होता है। यानी कुछ ही घंटों में कंप्यूटराइज्ड सर्टिफिकेट जारी कर दिया जाता है। पहले पंजीयन के लिए एक से दो दिन लग जाते थे।